साधर परणाम, आपके अपनी चेनल इंफोनी कॉर्नर में मैं निर्जा चोधरी, आप सभी का स्वागत है, वहम अभी नंदन करती हूँ आज के वीडियो में जो हम टॉपिक लेकर आए हैं, मैं काफी समय से हम यह सोच रहे थे कि इस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनना चाहिए तो खुद की दृष्टी से बहुत इंपोर्टेंट लगा कि इस पर एक वीडियो जरूर होना चाहिए तो इसलिए आज हम लेकर आए हैं GI TAG को, यानि की भौगोलिक संकेतक TAG या इंग्लिश में कहें तो Geographical Indications TAG तो चर्चा किसलिए हो रही है देखें, जानते ही हैं भारत में अलग-अलग बस्तों को GI TAG मिल रहा है फिलाल अभी जल्दी में क्या हुआ है, एप्रिल में ही, ओडिसा की गंदमान हल्दी को GI TAG दिया गया है आज के वीडियो में हम यह जानेंगे कि GI TAG क्या है, इनके क्या लाब है, ये TAG किसे मिलता है, इस TAG से संबंधिक चुनोतियां क्या है और भविश्य के लिए क्या कदम उठाए जाने की जरूरत है, तो GI TAG क्या है, भारती संसद ने 1999 में Registration and Protection Act के तहत Geographical Indications of Goods लागो किया था, 15 सिदंबर 2003 से इसको लागो भी किया गया, और इस आधार पर भारत के किसी भी क्षेत्र में पाए जाने वाली विशिष्ट वस्तु का कानूनी अधिकार संबंदित राज्जी को दे दिया जाता है भारत में सबसे पहले 2004 में दारजिलिंग चाय को GI TAG दिया गया था, GI TAG विश्य व्यापार संगठन प्रदान करता है और GI TAG एक प्रकार की मोहर है जो किसी भी उतपाद के लिए प्रदान किया जाता है GI TAG बिलने पर उस चेत्र को सामुहिक रूप से इसके उतपादन का एकाधिकार प्राप्त हो जाता है और GI TAG जो मिलता है वो 10 वर्षों के लिए मिलता है 10 वर्षों के बार इसका नवीनी करण कराया जाना जरूरी होता है अगर नवीनी करण नहीं कराया गया तो ये कैंसल हो जाता है GI TAG के लाब लाव ही ये हैं क्योंकि अंतराश्ट्री बाजार में वस्तु की कीमत और उसका महतु बहुत ज़ादा बढ़ जाता है परेटन को बढ़ावा मिलता है क्योंकि परेटक उस खास जगा उस खास वस्तु को खरीबने के लिए आते हैं दूसरा जो महतुपूर्ण अगला बिंदु जो महतुपूर्ण कहें जी आई टैग के लाव के अंतरगर जो भी उत्पाज जिसे टैग मिला है वो कानोनी संरक्षन उसे प्राप्त हो जाता है अन्य लोगों के द्वारा किसी पंजिकृत भोगोलिक संकेतक के अनाधिकृत प्रयोग को रोका जा सकता है यानि ये रोकता है जैसे इल्ली गली किसी प्रोड़क्ट को बनाना ये रोकने का काम भी करता है जी आई टैग क्षेतर विशेस की आर्थिक संब्रिद्धी होती है जी आई टैग गुणवत्ता पूर्ण उत्पाद का उत्पादन सुनिश्चित करता है और आदिवासिक खेतरों का विकास होता है GI Tag मिलता किसे है? किसी खास फसल, प्राकृतिक और निर्मित सामानों को दिया जाता है चुनोतियां क्या है? इससे संबंदित इससे संबंदित जो चुनोतियां है वो यह है दस्तावेजी साक्षों पर निर्भरता जी आई टेग उन वस्तूओं को भी दिया जाता है जिन वस्तूओं के साक्षियों में उलेख है यानि कि दस्तावेजों में उलेख है कि वो वस्तू उसी राज्य से बहुत लंबे समय से संबंधित रही है अब कुछ इसे आदिवासी क्षेत्र हैं उन आदिवासी क्षेत्रों में लिखित दस्तावेज नहीं है वहाँ पर मौखिक ही सारी चीजे चलती है तो उन मौखिक के आधार पर कई बार उस चीज को एक्सेप्ट नहीं किया जाता है तो सबसे बड़ी चुनौती तो यही है कि दस्तावेजों का यानि कि उन साक्षियों का दस्तावेजों में दर्ज होना दूसरा उत्पादों की सीमिद सुरक्षा की बात है यानि की सपोस जिसे दार्जिलिंग टी की बात कर लें उसे माना GI tag मिला है लेकिन कोई अन्य व्यक्ति उसी quality की चीज को किसी दूसरे नाम से बाजार में ला सकता है तो उस उत्पात की क्या हुई सीमित सुरक्षा हुई दारजिलिंग चाय के नाम से तो नहीं बेच रहा है लेकिन किसी अन्य नाम से वो बेच सकता है नियमों को पूर तरीके से इसपष्ट नहीं किया गया है नियमों की इसपष्टता होना बहुत जादा जरूरी है जिने इसपष्ट करना सबसे बड़ी चुनौती है पर्याप्त आंकलन की कमी है जब वस्तू मार्केट में जाती है अंतराश्टी बाजार की बात करें राश्टी बाजार की बात करें अनि कि घरेलूई अंतराश्टी किसी भी बाजार की हम बात करें तो उसका एक प्रॉपर आंकलन नहीं है एक आंकलन होना चाहिए वाने जिग द्रिष्टी से उसका एक आंकलन होना चाहिए जो उसका आंकलन करना बहुत बड़ी चुनोती है भविशे के लिए क्या कदम होने चाहिए सबसे पहले नियमों में लचीलापन जरूरी है क्योंकि जैसे कहा कि जैसे आदिवासी क्षेत्र है वहाँ पर लिखित साक्षे नहीं है तो इस मामले में थोड़ा सा नियमों को लचीला किया जाना जरूरी है उतपाद की वैदता स्थापित करने के लिए इस पश्ट भोगोलिक सीमाओं को परिभाशित किया जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है और ऐसा किया जाना चाहिए और सभी हित धारकों जैसे कि उतपादक है या डीलर है इनके मद्य संचार का उचित माध्यम विक्सित किया ज ज़रूरी है और यह सबसे बड़ी चुनोती है अब तक बहुत सारी वस्तों को जी आई टेग मिल गया है आप नेट पर जाकर उसे चेक कर सकते हैं जैसे कुछ वस्तों हैं जैसे मुजफर पूर की शाही लीची है मद्य प्रदेश का कड़कनात मुर्गा है और मद्य प्रदेश की मदुबनी पेंटिंग्स है बिहार की तंजावर आर्ट प्लेट है तमिलनाडू की और ब्लू पोटरी ओफ जैपोर राजस्थान की ऐसी अलफानसो आम है और इन सबी चीजों को जी आई टेग मिल गया है बाकि बहुत संब्लंबी लिस्ट है सारे लिस्ट से एक व्यक्ति के द्वारा रजगुलों बनाये जाते थे लेकिन वहीं ओडिसा का ये कहना है बारवी शताबदी में भगवान जगनात के को जो भोग लगाया जाता था तो इन बातों को लेकर जी आई टेग को लेकर दोनों राजियों में विवाद है जो ये विवाद हु इंपोर्टन्ट टॉपिक लगता था इसलिए आज के वीडियो में इसे शामिल किया है थोड़ा डीटेल हो गया है लेकिन इंपोर्टन्ट है सभी बिंदों को समेटने की कोशिश की है अच्छा लगा होगा तो आप लाइक जरूर कीजेगा आप कमेंट जरूर कीजेगा कम लगातार हमारे साथ बने हुए हैं दूसरा हम मोटिवेट होते हैं अगले वीडियो को तयार करने के लिए आप लाइक जरूर कीजेगा शेर जरूर कीजेगा और लगातार साथ बने रहिए आपकी उपस्तिती हमारे लिए सम्मानी हैं और हम चाहते हैं कि आप जब तक हम य झाल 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 झाल